पंजाब में मचा इंडिया गटवंधन पर बबाल कॉंग्रिस और आम आदनी पार्टी नहीं होंगे साथ साथ आपको इंडिया में शामिल कर फसी कॉंग्रिस इंडिया गटबंधन में कॉंग्रिस के साथ आमादनी पार्टी भी शामी नहीं लेकिन पंजाब को लेकर कॉंग्रिस और आमादनी पार्टी की नेता आमने सामने हैं पंजाब कॉंग्रिस नेताओं ने हालात को साफ तर पर समझा दिया पंजाब में आम आदनी पार्टी के साथ मिलकर चुनाब लड़ने का सवाल ही नहीं पंजाब कॉंग्रिस प्रदिस अध्यक्ष ने अपने आलाकवान को भी समझा दिया आमादनी पार्टी से कोई भी समझाओता नहीं अगर हम आमादनी पार्टी का समर्थन करते हैं या उनके साथ चुनाव लड़ते हैं तो वो हमारी रस्तित को ही खत्म कर देंगे वहीं आमादनी पार्टी के तरब से भी कॉंग्रस के खिलाफ लगातार बयान बाजिया हो रही है क्यूं कहा जा रहा है कि पंजाब को लेकर इंडिया गटवंधन में बावाल मचेगा की भारतीय राष्टिय विकासात्मक समावेशी गटवंधन से हटकर अलग-अलग चनाव लडने की संकेत हैं तोनों ही राज़नि दिलों के नेताओं ने ये संकेत देने आमादनी पार्टी को पंजाब की सभी तीरे सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तयार रहना चाहिए। पंजाब में अपने पहली सरकार बनाई हैं। आमादनी पार्टी को पंजाब की सभी तीरे सीटों पर चुनाव लड़ने का अमन मना लिया है। इस तरखे गटवंधन का लाब सीथे तरपर श्रुमनिया काली दल को होगा। आमने कॉंग्रेस अध्यक्ष राजा वर्डिंग और विपक्ष के नेता परताब बाजबा को 16 सितम्बर को हैदरावाद में अगामें CWC बैठक में मौके पर इस मामली को आला कमान के सामने उठाने के लिए भी कहा था। कर दो